अज़ बढ़ते वास्तु दिवाया हरे कृष्णा पिछले तीन सब्दाओं से हम आचारे की जीवन्चरित्र की श्रिंकला पे आपके साथ चर्चा करते हुए श्री रुप गुस्वामी, श्री जीव गुस्वामी और श्री लास सनातन गुस्वामी जीके जीवन्चरित्र की श्रिक्षाओं पे चर्चा कर चुके हैं आज इन शे गुस्वामीं में से एक और महत्पुन गुस्वामी जिनका नाम था श्री गुपाल बट गुस्वामी आज उनके जीवन्चरित्र की उपर कुछ देर चर्चा करने जा रहा है सुगोपाल भट गुद स्वामी ये श्री रंगम में जो कि दक्षिन भारत में रंगनाथ भगवान का सुन्दर अस्तान है जहां पर श्री रंगनाथ जी जो कि विभीशन जी जिनकी पूजा अर्चना करते थे विभीशन जी के समय के विग रहे हैं भगवान विष्णु का और ये गुपाल भट गुद स्वामी उस रंगनाथ मंदिर के जो मुख्य पुजारी थे उसके पुद्र थे और इनकी आयो थी साथ वर्ष की और इनके जीवन में इनको सौभागे मिला अपने साथ वर्ष की आयो में चेतने महाप्रभू के संग को पाया इनोंने तो चेतने महाप्रभू जिस समय दक्षिन भारत की यात्रा में जगरनाथ पुरी से आये तो चेतने महाप्रभू 24 साल की आयो में उन्होंने सन्यास लिया था और 24 वर्ष की आयू में सन्यास लेने के बाद एक वर्ष जगरनातपुरी में रहे और 25 वर्ष की आयू में जितने महाप्रभू दक्षिन भारत की यात्रा करने गए और जब वो दक्षिन भारत की यात्रा करने के लिए गए तो वो श्री रंगम पहुँचे और श्री रंगम में जो की श्री वैशनव तो चार मुखे प्रमानिक संप्रदाई हैं वैशनव जो कहलाते हैं इसमें से एक है ब्रह्म संप्रदाई दूसरा है कुमार संप्रदाई तीसरा है रूद्र संप्रदाई और चौता है श्री संप्रदाई तो इन में श्री संप्रदाई के जो भक्तगन है वो अधित्त दक्षिन भारत में सित है क्योंकि श्री रामनुजचारे जी ने इसका बहुत प्रचार प्रसार किया था और श्री रंगम को श्री संप्रदाय का गढ़ माना जाता है मतलब एड क्वाटर जैसे मुख्याले उसे कह सकते हैं और श्री रंगम के मंदिल में चेतने महाप्रभू दर्शन करने के लिए रंगनाजी का जब पहुँचे तो चेतने महाप्रभू हर समय भगवान के प्रीम में डूबे रहते थे और कृष्ण प्रीम की अवस्ता में वो उनमत होकर नृत्य और कीर्दन कर रहे थे और जब चेतने महाप्रभू कीर्दन करते थे रिर्द्य करते थे तो समय उनको रोक नहीं पाता था वो पूरी रात चलता रहता था पूरा दिन चलता रहता था और रुपता नहीं था चेतने महाप्रभू इस प्रकार से भगवान के प्रीम में डूबे रहते थे तो जब चेतने महाप्रभू रंगनाजी के मंदिर में पहांचे तो रंगनाजी का दर्शन करने के उपरांथ वो कीर्थन और नृत्य करने लगे और श्री संप्रदाय में अर्चा विग्रा की पूजा अर्जना को विशेश बल दिया जाता है वश्नव सेवा पे बल दिया जाता है लेकिन कीर्थन और नृत्य आदि इसका इतना अधिक प्रभाव नहीं है तो उन्होंने जब पहली बार चेतने महाप्रभू को इस तरह से कीर्थन नृत्य आदि करते देखा और चेतने महाप्रभु को प्रभाव को देखकर सभी आश्चरे चकित रहे गए जिस प्रकार से चेतने महाप्रभु कीर्दन और निरते कर रहे थे तो चेतने महाप्रभु को देखकर वेंकडवर्ट जो की वहां की मुखे पुजारी थे वो आए और चेतने महाप्रभू से कहने लगे कि आप हमारे घर में प्रसाद के लिए आईए और चेतने महाप्रभू ने वेंकट भट का निमंतरन स्विकार कर लिया और निमंतरन स्विकार करने के बाद जब चेतने महाप्रभू वेंकट भट के घर पहुँचे तो वहाँ पर पहली बार गुपाल भट जो की आगे चलकर गुपाल भट गोद स्वामी बने उन्होंने चेतने महाप्रभु का दर्शन किया तो चेतने महाप्रभु 25 साल के थे और गुपाल भट 7 साल के थे तो 18 वश बड़े थे चेतने महाप्रभू गुपल भट से चेतने महाप्रभू को गुपल भट ने जब पहली बार देखा तो गुपल भट को ऐसा नहीं लगा कि उन्होंने चेतने महाप्रभू को पहली बार देखा है क्योंकि चेतने महाप्रभू ने गुपाल भट को एक स्वपन में उनके इस मिलने से पहले वो गुपाल भट के स्वपन में आए थे और उनके स्वपन में आकर चेतने महाप्रभू ने गुपाल भट को आलिंगन किया और कहा बहुत जल्दी तुम मेरे पास आ जाओगे तो ये गुपाल घट ने अपने स्वपन के अंदर चेतने महाप्रभू को ऐसा कहते देखा और चेतने महाप्रभू ने ये भी कहा उस्वपन में कि तुम आगे चल कर एक बहुत बड़े आचारे बन जाओगे और तुमारे कई अन्याई होंगे और तुम भक्ती के संदेश का प्रचार कहीं शास्त्रों को लिख कर करोगे तो ऐसा चेतने महाप्रभू ने उनके स्वपन में उन्हें दर्शन देकर अपनी भविशवानी प्रस्तुत की तो जब गुपाल भट ने चेतने महाप्रभू को लाइव पहली बार देखा अपनी आख के आगे जब उनके घर में वो आए उनके पिता के निमंतरन की वज़ा से तो गुपाल भट को ऐसा नहीं लगा कि वो पहली बार चेतने महाप्रभू का दर्शन कर रहे है और चेतने महाप्रभू जब वेंकट भट के घर में आए तो वेंकट भट के घर में आकर वो कृष्ण कथा करने लगे, वो कीर्थन करने लगे, वो नृत्य करने लगे और गुपाल भट देखते ही जा रहे थे चेतने महाप्रभू को और वो पलक भी नहीं चपक रहे थे तो चेतने महाप्रभु के चर्णों का अभिशेक किया वेंकड भट ने और जब उस चर्णों का अभिशेक हुआ तो जो चर्णामरत था उस चर्णामरत को गोपाल भट ने ग्रेन किया और जब वो चर्णामृत गुपाल भट ने ग्रहन किया तो वो भी कृष्nor प्रेम में पागल हो गया तो चेतरे महापरभु का ऐसा सुभाब था कि जो भी उनके संपर्क में आता था जो उने देखता था जो उने छूता था जो भी किसी भी तरह से उनके संपर्क में आता था वो कृष्ण प्रेम को प्राप्ट कर जाता था और वेंकट भट ने चेतने महाप्रभू को बोला क्योंकि ये चातुर मास का समय है तो उस समय चातुर मास के समय में सन्यासी एक जगा से दूसरी जगा नहीं जाते थे वो एक ही जगा पर रहते थे तो चेतने महाप्रभू ने वेंकट भट का निमंतरन फिकार कर लिया और वो वेंकट भट के घर में रह गए और रोज गोपाल भट को अब चेतने महाप्रभू का दर्शन होता और उनका संग होता उनके द्वारा किये गए कीर्थन में गुपाल भट उसमें भाग लेते उनके द्वारा कहे गए कृष्ण कथा को वो श्रवन करते तो गुपाल भट की रूची चेतने महाप्रभू की इन सारी गतिविदियों में इतनी अधिक बढ़ती जा रही थी कि वेंकट भट ने जब देखा कि उनका पोत्र जो है वो गुपाल भट चेतने महाप्रभू से कितना आकरशित है तो उनको बहुत खुशी हुई इस बात के लिए कि मेरे पोत्र का विशेश रूची अनुराग जो है वो चेतने महाप्रभू के प्रती है तो माता पिता को खुश होना चाहिए जब उनके बच्चे भगवान की भकती में प्रगती करने के लिए ललाई दो या वो सरफ बढ़ें लेकिन आज हम देखते हैं कि कहीं बार बच्चे जब भगवान की भक्ती में आते हैं तो माता पिता थोड़ा डर जाते हैं कहीं ये कुछ जादा आगे बढ़ गए इसी रास्ते पे तो कहीं पता नहीं है कहीं सन्यास ना ले लें कुछ कोई ब्रहमचारिया दी ना बन जाएं घर ये ना छोड़ दे हैं तो कहीं बार हम देखते हैं कि माता पिता बच्चों को रोकते हैं नहीं नहीं हरी कृष्णा वालों के बार जादा मत जाया करो तुम थोड़ा थोड़ा जाया करो बस दूर दूर रा करो इनसे और जादा इनसे बात भी मत किया करो कहीं तुम्हें अपने जासा ना बना देंगे तो माता पिता का क्या करता वे है कि अग वो अपने भक्तों को भगवान का भग्त बनने की प्रेर ना दे उनको भगवान के करीब आने का संदेश दे ऐसा ही श्रिमत भागोतम में पांचमें सकन में भी कहा गया है कि प्रलाद भगवान रिशब देव ये कहते है कि अगमे संतान तभी उत्पन करना चाहिए जब हम उनको भगवान के दाम जाने का रास्ता दिखाने के योगी अधिकारी बन जाए तो वेंकरबड बहुत खुश थे इस बात से कि जो गोपाल है वो चेतने महाप्रबु के संग में बड़े रूची ले रहे हैं उनको बड़ा अनुराग है और उनसे वो बहुत प्रेम कर रहे हैं तो चेतने महाप्रबु जब वेंकरबड के पास बैठते थे तो उनसे गंटों कृष्ण की चर्चा करते थे तो एक दिन जब्रबु वेंकरबड के घर में वेंकरबड से पूछते हैं वेंकरड एक बात बता कि ये जो लक्ष्मी है वो नारायन की पत्ति है और लक्ष्मी पतिवरता इस्तुरी है वो हमेशा नारायन की सेवा करती है लेकिन फिर भी वो लक्ष्मी ब्रिंदावन में कृष्ण की रास लीला में भाग लेने के लिए क्यों आती है तो वेंकरबड बड़े आशर चकित रह जाते हैं बास तो वेंकरड कहते हैं महाप्रभू, कृष्ण और नारायन तो एक ही है उनमें तो कोई अंतर नहीं है तो महाप्रभू कहते हैं अगर वो दोनों एक हैं तो फिर लक्ष्मी कृष्ण की रास लिरा में क्यों भाग लेना चाहते हैं वो नारायन के साथ संतुष्ट क्यों नहीं है तो वेंकरभट बड़े आश्रे चकेत रह जाते हैं और वो कहते हैं आप जानते हैं मैं तो नहीं जानता इस कारण को कि क्यूं लक्ष्मी नारायन को छोड़के कृष्ण की रास्रीरा में भाग लेना चाहती है तो ये रहसे आज दुनिया नहीं समझती कि कौन परम भगवान है कौन है परम भगवान तो साधारनता भगवान कृष्ण को नारायन का विष्णु का अवतार माना जाता है लेकिन श्रीमत भागवत हम पुरान में और अन्य कई उपनिश्दों और पुरानों के रेफरेंस में हम सीखते हैं कि कृष्ण अवतार नहीं कृष्ण अवतारीं जिन से बाकी सब अवतार आएं इसलिए ब्रह्मा जी भी इस बात को कहते हैं कि इश्वर परम कृष्ण कि वो परम इश्वर कोई और नहीं वो कृष्ण है वो सर्व कारण कारणम है वो सब कारणों के कारण है और यही बात भीश्म देव उस युद्ध के मैदान में युदिश्टर महाराज को भी कहते हैं कि ये जो व्रिष्णी वंशी है जो हमारे बीच में एक साधारन व्यक्ति की तरह घूम रहा है ये नारायन का उद्गम है नारायन की उद्पत्ति इन से होती है और ये एक साधारन व्यक्ति की तरह हम सब के बीच में ऐसे बने हैं कि जैसे ये एक साधारन से व्यक्ति हूँ के भी स्त्रोत है तो नारायन की भी उत्पत्ति उनी भगवान कृष्ण से हुई है वो उनके विस्तार है हालां कि दोनों में कोई अंतर नहीं है लेकिन भाव का अंतर है अब कैसे ब्रिंदावन में ये शुदा माता कृष्ण को बांध देती है कैसे गोप सखागन कृष्ण को खेल में पराजित भी कर देते हैं और उनको सजा भी देते हैं कि देखो तुम आज खेल में हारे हो कृष्ण तो तुम्हें अपनी पीर पे हमें उठा कर गुमाना पड़ेगा पूरे ब्रिंदावन के अंदर और गोप गोपिकाएं भी कृष्ण के साथ एक साधारन बालक या एक साधारन युवक की तरह उनसे वेवार करती हैं तो ये जो भाव है ये वेकुंट में नहीं नारायन के साथ जो भावना है वो कैसी है जैसे एक बार कृष्ण ने गोपियों की परिक्षा लेनी चाहिए और गोपियों की परिक्षा लेते हुए कृष्ण ने नारायन का रूप धारन कर लिया तो वो गोपियों के साथ थे कृष्ण और गोपियों की परिक्षा लेने के लिए कृष्ण चुप गए और चुपके नारायन का रूप धारन करके बीच में आ गए जो गुपियों नारायन को देखा तो उने नारायन को प्रणाम किया और प्रणाम करके गुपिया कहती है नारायन को कि क्या आव जानते हैं क्रिश्न कहा गाए है तो उने नारायन से कोई लेना देना नहीं था कि आएं यहमें कुछ वर्दान दे के जाएंगे कुछ आप इनसे अपने जीवन के लिए कुछ आशिरवाद ले लें कुछ वर्दान ले लें उन्हें कृष्ण को ही डूड़ना है और वो नारायन से पूछते कि आप हमारी सायता कर सकते हैं कृष्ण कहा हैं तो ये है ये ब्रज फ्रेम है जो कि सिर्फ भगवान के धाम गोलो ब्रिंदावन में पाया जाता है इन्हें वैकूंट के अंदर नहीं डूड़ सकते हैं तो वैकूंट में जैसे चार वो कुमार थे न ब्रह्मा जी के जो पहले चार कुत्र थे, चार कुमार थे उन्हें कुमार इसलिए कहते हैं क्योंकि उन्होंने अपनी आयू को बढ़ने नहीं दिया आ गए तो बाले अवस्ता के बाद जो next stage आती है उसको कुमार अवस्ता कहते हैं तो पांच साल से उपर की जो आयू होती है वो कुमार अवस्ता होती है पांस साल तक बाले वस्ता बोलते हैं तो कुमार थे ये चार ब्रह्मा जी के चार पूतर ये हमेशा चार कुमारी रहते हैं और ये नंगे गूमते थे अभी बच्चे हैं और गूमते गूमते वेगुंड पहुं दिया तो दुवारपालों ने रोख दिया तो मंदर नहीं जा तो नारायन बनकर आएं और नारायन से भी गुपियां क्रिष्ण का पता डूंड रही थी कि क्रिष्ण कहा है तो लोग नारायन से वर्दान चाहते हैं उनसे आशिरवाद चाहते हैं लेकिन भगवान के धाम में ब्रिंदावन में वहाँ पर जो भक्ति का रस है उसमें शांत और दासे की भावना नहीं है उसमें माधूरे की भावना प्रदान है लेकिन बैकुंट में जो भक्ति है वो शांत और दासे की भावना के साथ है कभी ऐसा आप सुनेंगे नहीं कि विष्णु को बान दिया रिश्वना माईने पकड़के ऐसा नहीं सुनेंगे कभी आप या विष्णु के कंदे पर चड़के श्रीदाम बोले चलो मुझे गुमाओ तुम कबड़ी में हर गए मुझसे ऐसी भावना कभी नहीं आप सुनेंगे ऐसी कोई लिला नहीं सुनेंगे विष्णु के साथ नारायन के साथ क्योंकि वहाँ पर एक शांत और एक दासे की भावना है एक एश्वरे की भावना है जहां पर एक स्रेष्ट है और एक निम्ने लेकिन जो ब्रिंदावन की भावना है वहाँ भगवान को न यह नहीं पता चलता कि उनके भक्त भगवान है कि कृष्ण भगवान है यही अंतर खतम हो जाता है यही समझा बड़ा मुश्किल हो जाता है ब्रह्मा जी भी उनका सर चक्राग्या देखके कि यह कृष्ण भगवान कैसे हो सकते है यह तो इनके जुटा खा रहा है यह अपना जुटा इने खिला रहा है क्या हो रहा है यह आपर तो ब्रह्मा जी भी कन्फिूज हो गए था यह बात देखके तो यही बात चेतने महाप्रभू वेंकट भट से पूच रहे थे कि लक्ष्मी पतिवरता इस्त्री है लेकिन फिर भी वो क्रिष्ण की रासलिला में भाग लेने के लिए क्यों आती और वेंकट भट इस बात को नहीं समझ पा रहे थे कि यह कैसे हो सकता है कि नारायन और क्रिष्ण में कोई अंतर नहीं लेकिन फिर भी लक्ष्मी क्रिष्ण की रासलिला में आना चाहती है तो इसलिए भगवान को समझने के लिए हमें गुरु शिष्षे की प्रमानिक परंपरा का आश्रे लिना होता है तो बिना प्रमानिक परंपरा का आश्रे लिए हम भगवान को नहीं समझ सकते हैं हम कन्फ्यूज हो जाते हैं पूरी तरह से ये कैसे संभव है कि लक्ष्मी क्रिष्ण की नारायन को छोड़के क्रिष्ण की रासलीला में जाना चाहें तो इसलिए गुरु शिष्ण परंपरा ही हमें भगवान के तत्व को पूरी तरह से समझाने की अंदर योगे रह सकती है तो अध्यात्मिक जगत भी विविदता का जगत है जैसे हम सब एक प्रकार का प्रसाद रोज नहीं खा सकते बोजन रोज नहीं का सकते एक तरह का आपको रोज सुभेज दुपर शाम खिजडी केल आएंके तो नहीं काएंगे ना हर संडे भी खिजडी केंगे प्रोग्राम की बाद तो नहीं काएंगे ना तो लोग बोलेंगे लिएह आपके अवतार बजलते हैं मेन्यों भी तो मदलो थोड़ा थोड़ा अवतार बदलते मेन्यों एकी रखते हो आप हमेशा तो हम सब को वराइटी चाहिए विविद्धा चाहिए तो अध्यात्मिक जीवन में भी विविद्धा है उसमें भी हमारा जो संबंद है भगवान से वो विविद्ध रसों के अंतरगत होता है जिस प्रकार से येशोदा माई का क्रिष्ण के साथ संबंद है अर्जुन का क्रिष्ण के साथ संबंद सखा के रूप में येशोदा माई का क्रिष्ण के साथ संबंद वासले के रूप में श्रीमति नादारानी का कृष्ण से संबंद एक माधूरे के रूप में तो आध्यात्मिक जीमन भी विविदता से भरा है और इस विविदता के अंदर हर प्रकार की भावना वाले व्यक्ति के लिए हर प्रकार का एक आयोजन है लेकिन इस विविदता में जो स्रेष्टता है वो माधूरे की स्रेष्टता है तो शांत से बड़ा दासे, दासे से बड़ा साखे साखे से बड़ा वासलिय और वासलिय से बड़ा माधूरे रस माना जाता है और वो माधूरे भगवन कृष्ण के साथ है इसलिए वो लक्ष्मी भी उस मादूरे की रस्का आजवाधन करने के लिए नारायन को त्याग के कृष्ण की राश दिला में प्रविश करने का प्रयास करती है तो इसलिए वो इश्वर परमकृष्ण है जो की सर्वकारण कारणम है क्योंकि वो सभी रसों के इसलिए भगवान कृष्ण का एक नाम क्या है रसिक शिकर यानि कि वो सभी रसों के स्त्रोत हैं उनके साथ सभी रसों के अंदर संबन्ध सापित किया जाता है तो चेतने महाप्रभु जब वेंकट भट के घर में रह रहे थे तो वेंकट भट के घर को छोड़के अब अगली यात्रा के पड़ाप पर जाने जब लगे तो गोपाल भट भी चेतने महाप्रभु के पीछे चलने लगे और वो कहने लगे मैं भी वही जाओंगा जहां आप जाएंगे और मैं आपी के साथ रहूँगा आपको छोड़ूँगा नहीं अभी लेकिन चेतने महाप्रभु ने गोपाल भट को आदेश दिया कि आप जब तक आपके माता पिता जीवित हैं तब तक उनके साथ रहना लेकिन विवा मत करना कभी भी और जिस दिन ये ना रहें मेरे पास आ जाना इनके सब कुछ छोड़ के मेरे पास आ जाना तो अभी गोपाल भट गोस्वामी ने उस दिन तक प्रतिक्षा की और जब उनके माता पिता नहीं रहे तो वो छोड़ के ब्रिंदा बन गए चेतने महाप्रभु ने उन्हादेश दिया था प्रिंदा बन जाना और रूप और सनादन गोस्वामी के आश्रे में रहना और भ्रक्ति के ग्रंतों की रचना करना और लोगों के जीवन में इस संदेश का प्रचार करना तो जो आदेश गुपाल भट गोस्वामी को चेतने महाप्रभु ने डारेक्ट साथ साल की आयो में दिया गुपाल भट गोस्वामी उस आदेश के साथ पूरा जीवन जीए आखरी सांस जक उस आदेश को पालन करते हुए जीते रहे तो इसलिए गुरु और शिशे के संबंद में मुख्य बात क्या है सेवा तो गुरु के साथ जो संबंद सापित किया जाता है तद्विधी प्रणी पातेना परिप्रश्नेना सेवया उपदेख्षन्ती ते ग्यानम ज्यानिवा तत्व दश्जिना सेवया यानि कि गुरु और शिशे का संबंद सेवा के उपर आधारित है तो चाहे गुरु वर्तमान शरीर में भी रहे या ना रहे चाहे गुरु समीख भी रहे या दूर भी रहे वो संबंद बना रहता है सेवा के आधार पे तो जब शिशे गुरू के आदेशों का पालन करता हुआ अपना जीवन जीता है तो वो संबन उसके लिए शाष्वत बना रहता है गुपाल बट गुस्वामी सात वर्ज की आयू में चेतने महाप्रभु से उन्होंने अपने जीवन का लक्षे और जीवन का आदेश प्राप कुपाल बट गुस्वामी ने अपनी साथ साल की आयू से ही प्रबोदा नंत भट जो की उनके चाचा थे उनसे भद्ति के शास्त्रों को सीखना शुरू कर दी और उस लक्षे की तयारी इतनी छोटी आयू से शुरू कर दी और फिर जब उनके माता पिता नहीं रहे तो वो चिंतने महाप्रभु की आदेश की अनुसार ब्रिंदावन आ गए और ब्रिंदावन में रूप और सनातन गुस्वामी के आश्रे में आये और रूप और सनातन गुस्वामी ने गोपाल बट गुस्वामी का हार्दिक स्वागत किया इन शे गुष्वामियों के बीच में जिस प्रकार का वहवार था जिस प्रकार का आजरन था उसको देख के हम भक्तों को बहुत प्रेरना मिलती है कि वास्ता में भक्तों के बीच में कैसा संबंद और कैसा वहवार किस प्रकार का सदाचार रहना चाहिए तो ये चिए गुस्वामी इस आदर्श की सापना कर रहे थे कि कैसे गुपालबट गुस्वामी जो की बिल्कुल नए आये थे लेकिन रूप और सुनातन गुस्वामी बहुत जाने माने थे और बहुत समय से स्तापित थे बृंदावन में लेकिन गुपालबट गुस्वामी का हिरिदे से स्वागत कर रहे थे उनको जो आवशकता थी वो प्रदान कर रहे थे और गुपालबट गुस्वामी के लिए चेतरे माह प्रभू भी बड़े चंदित थे और दो चिंतित दे कि कहीं गुपालबट ब्रिंदावन पहुचे होंगे नहीं पहुचे होंगे वहां रह रहे होंगे नहीं रहे होंगे तो गुपालबट रूप और सनातन गुस्वामी ने जब गुपालबट गुस्वामी उनके पाथ ब्रिंदावन में आये तो एक संदेश वाहग को संदेश लेकर भेजा कि गोपाल भट अब हमारे बीच में ब्रिंदावन में आ गए तो जब चेदने महाप्रभु गदादर पंडित के साथ तोटा गोपीनाथ में जोंकि जगनाथपुरी में वहां रहे बैटे थे तो उस समय संदेश वाहग आया गोपाल भट जी का ब्रिंदावन पहुंचने का संदेश लेकर तो चेदने महाप्रभु इतने खुश हुए कि उन्होंने गोपाल भट गोस्वामी के लिए कुछ अपनी संदेश द्वस्वें भेजी अपने आशिरवाद और अपने प्रसाद के अगरूप में अपना कोपीन भेजा और साथ में एक चौकी भेजी कुछ प्रसाद भेजा और गोपाल भट गोस्वामी को जब चेदने महाप्रभु का उप्योंकी हुआ चौकी और गोपीन मिला तो उसको वो अपने मंदिर में रख के उसको विग्रा की तरह उसकी रोज पुजा करते थे और आज भी वो ब्रिंदावन में रादार्रमन मंदिर में उप्लब्द है जो गोपाल भट गोस्वामी को जब चेदने महाप्रभु ने पुरी से भेजा और उसकी आज भी महापुजा होती है तो कैसे भगवान से संबंदित वस्तू भी कितनी शक्ति शाली है कि वो हमें भगवान का परिचे देती है वो हमें भगवान के साथ हमारा संबंद सापित करती है तो इसलिए भगवान ही नहीं भगवान के साथ संबंदित वस्तू भी भगवान के समान ही पूजनी है तो ऐसा नहीं कि हम भगवान का तो संबंद करें लेकिन जो भगवान से संबंदित वस्तू हैं उनका अपमान करें तो कृष्ण सिर्फ अकेले नहीं है कृष्ण में सब कुछ समलेते हैं उनके जीवात्माई भी समलेते हैं उनके अवतार भी समलेते हैं उनके विस्तार भी समलेते हैं उनके भक्तगन भी समलेते हैं उनकी सारी शक्तियां भी उसमें समलेते हैं तो इसलिए जब हम कृष्ण का सम्मान करेंगे, तो कृष्ण से सम्मंदित हर कारे का और हर वस्तु का भी हम सम्मान करेंगे. जैसा कि गोपलबट गोस्वामी चेतने महाप्रभु से सम्मंदित, उनका जो प्रसाद रूपी चौकी आदि आया, उसकी भी पूजा करने लगे, उसका वो सम्मान करने लगे. तो एक बार गोपलबट गोस्वामी गंड की नदी में नर्शन करने के लिए का इस नानादी करने के लिए का है. तो कई तीर सानों पे होते हुए वो गंड की नदी तक पहुँचे, और जब गंड की नदी में पहुंचे तो गंड की नदी में शाली ग्राम शिलाएं पाई जाती है तो यह नदी नेपाल में बहती है और वहाँ शाली ग्राम मिलते है तो उसका पानी काला दिखता है क्योंकि शालिग्राम के रंग की वज़ा से वो पानी काला काला जैसा दिखता है तो गुपारवण गुस्वामी ने स्नान किया और स्नान करने के बाद अपने कमंडल से जल भरने लगे तो जब जल भरने लगे तो उस जल में आश्चर जलत तरीके से उनके कमंडल में 12 खुलाम को फैक दिया और फिर पानी भरने की लिए कमंडल डाला और जब क मंडल डाला तो फिर से वह शालीग्राम ख्ba की 12 फिरसे कमंडल में आ गई है तो गोपाल बैटक़ समझ में यहाँ या रहा है क्या व हुढ लगा नई चाहिए हुने जल्ब बरना हैं लेकिन फिर से उन्हों नभवानी डाला वाप पर चल्ब शिला डाल दिया और जब तीसरी बार कमंडल भरा तो फिर से बारा शिला है अपने आप उस कमंडल में आ गई तो उनको लगा शैद भगवान चाहते हैं कि कुछ उनके पीछे इसका कारण है वो चाहते हैं कि यह उनके साथ जाएं उनकी सेवा करें तो कुपलबट गुस्वामी इन शिलाओं को ब्रिंदावल ले आए और रोज तुलसी चंदन के साथ उनकी सेवा करने लगे और यहुना के जल से उनको स्नानादी कराने लगे तो एक दिन नर्सिंग चदुदशी का दिन था और नर्सिंग चदुदशी के दिन में यह 1544 की बात है और एक बहुत धनी वेपारी ब्रिंदावन में आया और ये सारे गोस्वामियों के पास जा रहा था रूप गोस्वामी, सराकन गोस्वामी और भी अनने महन भक्तों के पास जा रहा था और उनके पास जाके उनको भगवाल के शिंगार के लिए वस्त्र और जो अलंकार आदी भेट में दे रहा था तो ये सब के पास जाता हुआ गुपाल बट गुस्वामी के पास भी पहुँचा तो गुपाल बट गुस्वामी निदिवन के पास एक स्तान में रहते थे और वहाँ पर रहकर भजन करते थे भगवान का नाम जब करते थे तो जब ये व्यक्ति गुपाल भट गुस्वामी के पास पहुँचा तो गुपाल भट गुस्वामी के पास पहुँच के इसने गुपलबट गुस्वामी को भी भगवान की शिंगार के लिए वस्तर अलंकार सब दिये तो गुपलबट गुस्वामी के मन में एक विचार आया और वो सोचे लगे कि मेरे पास तो कोई भगवान का विग्रा नहीं है और इन सब को मैं शालिग्राम के लिए उप्योग करी नहीं सकता हूँ तो काश मेरे पास भी भगवान का विग्रा होता तो शायद मैं भी उनका ऐसा इन अलंकार और मस्तरों से शिंगार करता तो बस ऐसा नहीं कि उनको तीव रिच्छा थी असा कि भगवान का विग्रे होना चाहिए बस उनके मन में ऐसा थोड़ा विचार मांतर भी आया और उसके बाद वो यमिना में स्नान करने के लिए चले गए और जब स्नान करने के बाद वापिस आये तो 12 शालिग्राम शिला थी लेकिन अभी 12 की जगा 11 ही रह गई थी और एक शालिग्राम शिला वो भगवान कृष्ण के विग्राग में परिवर्तित हो गई थी और इतना इतना उचा भगवान कृष्ण का विग्राग वो शालिग्राम शिला बनके भगवान कृष्ण त्रिपंग मुद्रा में बारसुरी जैसा हाथ में लिए उस मुद्रा में खड़े थे तो गुपावण दुपावण बड़े हैरान हो है कि मेरी शिला खा गई और ये भगवान का विग्रा कहां से आ गया तो देखा कि उस विग्रा के पीछे, पीट पे शालिगरम शिला का चिन्न था, जिससे वो विग्रा बन गया था कि निस विग्रा कर भार Northन। तक झाो की फिछन पीफ्रा सिर्ण तरमश मैंस होड़ हो जोल से एthank प्रिष्ना हूरेला के मुऌेय। Hare Krishna! Hare Krishna! Krishna Krishna! Hare Hare! Hare Rama! Hare Rama! Rama Rama!